रामझूला हीट एंड रन मामले की मुख्य आरोपी रितु मालू ने जमानत अर्जी खारिज होने के बाद आज तहसील पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया, जिससे इस मामले में न्याय की गुंजाइश नजर नहीं आ रही है।
25 फरवरी को रितिका मारू ने रामझूला पर नशे की हालत में मर्सिडीज कार चलाते हुए दो युवकों को कुचल दिया था। हादसे में मोमिनपुरा के मोहम्मद हुसैन गुलाम मुस्तफा उम्र चौंतीस साल और जाफर नगर के मोहम्मद आतिफ उम्र बत्तीस साल की मौत हो गई, जिसके चलते घटना के बाद तहसील पुलिस ने रितिका के खिलाफ धारा 304 गैर इरादतन हत्या, दो सौ उनासी लापरवाही से गाड़ी चलाना 336 मानव जीवन को खतरे में डालना 338, गंभीर चोट पहुंचाना 427, आर्थिक नुकसान पहुंचाना और धारा एक सौ चौरासी के तहत मामला दर्ज किया है। साथ ही मोटर वाहन अधिनियम की धारा एक सौ पचासी नशे में गाड़ी चलाना इस धारा के तहत एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसके बाद गिरफ्तारी के डर से रितु मालू फरार हो गई थी। इसी बीच बॉम्बे हाईकोर्ट की nagpur बेंच द्वारा आरोपी रितिका और रितु दिनेश मालू की गिरफ्तारी पूर्व जमानत याचिका खारिज होने के बाद यह तय हो गया कि उसे गिरफ्तार किया जाएगा। गिरफ्तारी से पहले रितु मालू ने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है। इससे पहले nagpur जिला एवं सत्र न्यायालय ने भी उनकी गिरफ्तारी पूर्व जमानत याचिका खारिज कर दी थी। सूत्रों के हवाले पता चला है कि रितु अपने मायके राजस्थान के ब्यौरा में छुपी हुई थी। उच्च न्यायालय द्वारा जमानत याचिका के खारिज होने के बाद अब यह भवंडर रितु मालू के साथ ही संपूर्ण मालू परिवार पर आने वाला था, क्योंकि सूत्रों की जानकारी के अनुसार मालू परिवार की प्रॉपर्टी सील के आदेश निकाले गए थे, जिससे डरकर ही शायद यह निर्णय रितिका मालू ने लिया हो। ये चर्चा तेज हो रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टिमरी की रिपोर्ट।